कैसे हैं आप सब आप सब ठीक होंगे खुश्य होंगे और अबाद होंगे आपको हमेशा खुश्य और अबाद रखे आज मैं आपके लिए गुल्फा आइस्क्रीम की ऐसी रेस्पी लेके जो आपने पहले यूटूब पे कभी नहीं देखी होगी सबी जो यूटूब फ्रें अगर आपको मेरी रेस्पी अच्छी लगी तो मुझे अपने फीडबेक तुझी जरूर दीजेगा तो फ्रेंड मैंने एक किलो दूद लिया है हाफ कप करीम है हाफ कप शुगर है यह साथ से आठ जो है रस है मेरे पास बरीत्य तो मैंने आठ ले लिए अगर आपके पास म हैं हमने प्यारी सी यहां पी पतीली ली है उसमें हम वन लीटर दूद डालते हैं बिस्मिल्ला वहमान वहीं और यह बिस्मिल्ला वहमान वहीं यह हाफ कप ही हमारी करीम है आप इसकी जगह पर को मैंने अच्छी तरह से बीट करके तो फिर मैंने इसमें डाल लिया तो आप इसकी जगा पर गर की बलाई भी ले सकते हैं, करीम भी ले सकते हैं, जो आपका दिल है वो आप ले ले, और हाफ कप ही इसमें मैं शुगर एट करूँगी, बिसमिल्लार बाह्मान वाहें, यह देखें, तो साथ में मैं यह हाफ टी स्पून इलाज़ी पावडर और आठ से दस मैंने बदाम के जो कश करते हैं, इसको अच्छी से मिक्स करूँगी, यह हमारे दूद के साथ ही पकेंगे, और जो मेरे रास हैं, उनको मैंने मोटी छनी के साथ, उनको मैंने कश करके, तो फिर इसमें डालूँगी, मैं आपको दिखाते हूँ, मैंने मोटी छनी के साथ इस फुर्फा इसक्रीम होती है मैं आपको धिखाती है इसको अभ मेठा कम या ज्यादा करना चाहते हैं तो इसको मेठा तेज और कम दोनों तरीकों से कड़ सकते अभी यह पक्के के तो हम आपको दिखाते हैं तो फ्रेंड्स यह देखें यह इसको तकर दूर्ट तक किसी नहीं बनाया तो मैं अपनी फैमिली में पहली हूं और मुझे शुरू से ही कुछ करने का शोग था और मैं वैर एजुकेट हूं लेकिन बाहर जाके जॉब करना मेरे प्लेटफॉर्म से बेस्ट कुछ नहीं लगा कि मैं अपनी और अपनी मदर्स की जो है हमारे बड़ों की जो रैस्पीज हैं वो आपके साथ शेयर करूं उनके जो टीप्स हैं उनके ट्रिक्स हैं वो आपको बताओं ताके हमारे साथ आप उस चीज का फाइदा ले यह जो यूटूब में नहीं मिलेगी इसलिए आप इस रैस्पी को बनाएं इंजुआये करें और लहाजा अगर मेरी कोई मिस्टेक आपको बुरी लगे तो प्लीज उसे इग्नॉर कीजिएगा और अगर मुझे कोई मश्वरा या मुझे गाइड करना चाहते हैं तो मुझे प्ली प्लीज प्लीज ज्यादा से ज्यादा स्पोर्ट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और यह साथ-साथ हमारा यह देखें यह जो है लिक्वर्ड यह भी गहरा हो रहा है और यह बस दस मिंट में आपको में दिखाती हूं यह परफेक्ट हो जाएगा इसमें हम सिरफ अब इसको अच्छी से मिक्स कर लिए इसकी बहुत अची स्मेल आती है और इसका टेस्ट है वह दुबाला हो जाता है अब मैंने जो इसका फ्लेम ओफ कर दिया यह इसकी कंसस्टेंसी देख लें आप चैक कर सकते हैं यह इस थिकनस पर आपने इसको बांद करना और इसको अ तोड़ती हैं कुछ देर के लिए फिर आपको दिखाते हैं यह हमारा रूम प्रेचर पी आगया अब हम इसको जग में डालते हैं यह हमने आइस्क्रीम मोल्ड लिया यह देखें इसके उप नीचे मैंना सबसे पहले यह बदाम कटे हुए डालती है यह देखें यह सभी मोल देखें यह देखें लिए यह देखें अब इनको ओवरनाइट के लिए फ्रीजर में रखने लगे हैं माशाला है कितने पैयारी और मज़े के लगी है अब वो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी यह रेस्पी अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक शेयर कीजिए और अगर चैन वाइब जरूर कीजिएगा अला हफीज